बॉलीवुड की बारबी डॉल कही जाने वाली पॉपुलर खूबसूरत एक्ट्रेस katrina kaif finally Kaushal परिवार की बहू बन चुकी हैं। जी हां, कैटरीना कैफ 9 दिसंबर के दिन राजस्थान के सवाई माधोपुर में स्थित सिक्स सेंसेस फोर्ट होटल में सात फेरे ली हैं vicky kaushal के साथ। कैटरीना और विक्की की शाही शादी की तस्वीरें इस वक्त सोशल मीडिया पर छाई हुई हैं। न्यूली मैरिड कपल धीरे धीरे करके अपनी शादी की फंक्शंस की तस्वीरों को शेयर करते हुए नजर आ रहा है और ऐसे में देखा जाए तो कैटरीना और विक्की को भरपूर प्यार मिल रहा है अपने चाहने वालों की तरफ से। बधाइयों का सिलसिला जारी है और सभी इंतजार कर रहे हैं इस प्यारे से कपल की वेडिंग रिसेप्शन का। वेल, देखा जाए तो तमाम खबरें आ रही हैं कैटरीना और विक्की को लेकर, लेकिन इसी बीच देखने को मिला है कि बॉलीवुड के दबंग खान सलमान खान जो काफी ज्यादा सुर्खियों में रहे हैं। सलमान खान इस शादी का हिस्सा नहीं बने, लेकिन सलमान जश्न में डूबे हुए नजर आए। वेल, बता दें आपको, अपने द बैंग टूर पर निकल चुके थे सलमान खान 9 दिसंबर के दिन, जहां पर सलमान खान ने जमकर मस्ती की। जी हां, सऊदी अरेबिया में सलमान खान ने जमकर मस्ती की है और रियाद में अपनी शानदार परफॉर्मेंस देने के बाद अब सलमान मुंबई वापस लौट आए हैं। इसी दौरान देखा जाए तो सलमान के बॉडीगार्ड शेरा को लेकर एक बड़ी खबर आ चुकी है। वेल, हम आपको बताना चाहेंगे कटरीना कैफ ने शेरा को करोड़ों रुपए दिए हैं और ये करोड़ों रुपए दिए हैं कटरीना कैफ ने शेरा को उनकी सिक्योरिटी के लिए। जी हाँ, हमारी इस रिपोर्ट के जरिए हम बात करेंगे शेरा के बारे में। Hello friends, welcome to our channel NEXT9NEWS। I am your host and दोस्त प्रांशी राठौर। दरअसल कैटरीना कैफ और vicky kaushal ने तकरीबन 700 साल पुराने किले में बेहद शाही अंदाज में शादी रचाई और इस किले की सिक्योरिटी का जिम्मा उठाया सलमान खान के बॉडीगार्ड शेरा ने। सलमान खान भले ही इस शादी का हिस्सा नहीं बने हों, लेकिन उनके बॉडीगार्ड ने कटरीना कैफ के लिए इस जिम्मेदारी को उठाया। सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए कैटरीना कैफ ने शेरा की टीम को बुलाया और शेरा की टीम इस किले के बाहर तैनात रही सुरक्षा के लिए। और ऐसे में देखा जाए तो अब शादी के बाद खबरें आ रही हैं कि कटरीना कैफ ने शेरा को इसके लिए करोड़ों रुपए दिए हैं। खबरों की माने कहा जा रहा है कि शेरा ने फीस के तौर पर 2 करोड़ रुपए से भी ज्यादा लिए हैं। इस तरह से देखा जाए तो कटरीना कैफ ने शेरा को करोड़ों रुपए चार्ज किए हैं उनके इस काम के लिए।
वेल, ये बातें जाहिर करती हैं कि सलमान खान के साथ कटरीना का बहुत ही प्यारा सा बॉन्ड अब भी बरकरार है। वर्क फ्रंट के बारे में बात की जाए तो सलमान और कैटरीना एक बार फिर से आप सभी को नजर आएंगे। कैटरीना कैफ अपनी शादी के बाद जल्द ही काम पर लौटेंगी और एक बार फिर से अपकमिंग फिल्म टाइगर थ्री की शूटिंग की शुरुआत करेंगी। हमारी इस रिपोर्ट में इतना ही, तब तक के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।